क्वेश्चन नंबर वन, जवाब सोच समझ के देना, ठीक है? एक एरोप्लेन में पचास ईंट थी, उसमें से एक ईंट नीचे गिर गई। बताओ एरोप्लेन में कितनी ईंट रह गई? सर फोर्टी नाइन ईंट रह गई। वेरी गुड। अब बताओ, अगर हिरन को फ्रिज में रखना है तो कैसे रखेंगे? तीन सेंटेंस में बताना। सर फ्रिज खोलेंगे, हिरन उसमें रख देंगे और फ्रिज बंद कर देंगे। गुड। अब बताओ, अगर हाथी को फ्रिज में रखना है तो कैसे रखेंगे?
सर फ्रिज खोलेंगे, हाथी को उसमें रखेंगे और फ्रिज बंद कर देंगे।
इडियट, हाथी फ्रिज में कैसे आएगा जब तक हिरन को बाहर नहीं निकालोगे? कितनी बार कहा है क्लास में ध्यान लगाकर बैठे करो, सारी चीज़ें ध्यान से सुना करो। You are fail.
हाँ।
जंगल में शेर की शादी थी, जिसमें सारे जानवर गए सिवाय एक को छोड़कर। बताओ कौन?
सर पता नहीं।
सर हिरन नहीं गया शादी में, क्योंकि फाउंडेशन में बताया था ना कि हिरन तो फ्रिज के अंदर है। Very good Pappu and Rinki, you are fail. Foundation का पढ़ाया हुआ इतनी जल्दी भूल गए तो आगे ज़िंदगी में क्या याद रखोगे? जंगल में एक तालाब है, उस तालाब में तीन फुट गहरा पानी है। एक बूढ़ी अम्मा को वो तालाब पार करना है, लेकिन बूढ़ी अम्मा के पास नाव नहीं है और उस तालाब में बहुत सारे मगरमच्छ है। क्या बूढ़ी अम्मा उस तालाब को पार कर पाएगी?
सर बूढ़ी अम्मा तालाब पार नहीं कर पाएगी, क्योंकि बूढ़ी अम्मा के पास किश्ती भी नहीं है और बूढ़ी अम्मा पैदल भी नहीं पार कर सकती, क्योंकि उस तालाब में बहुत सारे मगरमच्छ है, वो बूढ़ी अम्मा को खा जाएँगे।
सर बूढ़ी अम्मा आसानी से तालाब पार कर लेगी, क्योंकि इंटर में बताया था ना कि सारे जानवर शेर की शादी में गए हुए हैं। इसका मतलब तालाब में एक भी मगरमच्छ नहीं है, सब शेर की शादी में गए हैं, इसलिए बूढ़ी अम्मा आसानी से तालाब को पार कर लेगी। वेरी गुड आलू, लगता है तुम फाइनल पास कर ही लोगे।
सिर्फ़ एक क्वेश्चन का आंसर और दो। ध्यान से सुनना क्वेश्चन। वो तालाब पार करते हुए बूढ़ी अम्मा की मौत हो गई। बताओ कैसे?
सर, बूढ़ी अम्मा का पैर फिसल गया होगा तालाब पार करते हुए, जिसकी वजह से बूढ़ी अम्मा की मौत हो गई होगी।
अरे लगता है सारे निकम्मे इंस्टीट्यूट की किस्मत में ही लिखे गए। दूसरी चीज़ पढ़ते हो तो पहली भूल जाते हो, और तीसरी पढ़ते हो तो दूसरी को पीछे छोड़ाते हो। तुम लोग प्रोफेशनल्स बनने के लायक नहीं हो। फाउंडेशन में बताया था ना कि एरोप्लेन से एक ईंट गिरी थी। वो ईंट फाइनल में आकर बूढ़ी अम्मा के सर पर लगी, जिसकी वजह से बूढ़ी अम्मा की मौत हो गई तालाब पार करते हुए।
मोरल ऑफ़ the story कि चाहे कोई भी स्टूडेंट कितना भी होशियार क्यों ना हो, एक बार तो इंस्टीट्यूट ने उसकी लेनी ही लेनी है। इसलिए इस दर्द में मुस्कुराने की आदत डाल लो मेरी तरह। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना ज़रूर याद रखना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।